मेरे प्यारे देश्वासियों, नमस्कार, आप सब लोगडाउन में इस मन की बात को सुन रहे हैं, इस मन की बात के लिए आने वाले सुझाव, फोन कॉल की संख्या, सामान रुप से कई गुना ज़्यादा है, कई सारे विशवयों को अपने अंदर समेट, आपकी यहमन की बा पड़ पाऊं, सुन पाऊं, आपकी बातों से कई ऐसे पहलु जानने को मिले हैं, जिन पर इस आपाधापी में ध्यानी नहीं जाता है, मेरा मन करता है कि युद्ध के बीच हो रही इस मन की बात में, उन्हीं कुछ पहलुओं को आप सभी देश्वासियों के साथ बाटू, साथियों, भारत की कोरोना के खिलाप लड़ाई सही माइने में पीपल डिवन है, भारत में कोरोना के खिलाप लड़ाई जनता लड़ रही हैं, आप लड़ रहे हैं, जनता के साथ मिलकर शासन प्रशासन लड़ रहा है, भारत जैसा विशाल देश जो विकास के लिए प्रत्शिल है गरीबी से निरनायक लड़ा ही लड़ रहा है उसके पास कोरोना से लड़ने और जीतने का यही एक तरीका है और हम भागिशाली है कि आज पुरा देश देश का हर नागरीक जन जन इस लड़ाई का सिपाई है लड़ाई का नेत्रुत्व कर रहा है आप कहीं भी नजर डालिए आपको एसास हो जाएगा कि भारत के लड़ाई पीपल डिवन है जब पुरा विश्व इस महामारी के संकट से जूज रहा है बविश्व में जब इसकी चर्चा होगी उसकी तौर तरीकों की चर्चा होगी मुझे विश्वास है कि भारत की ये पीपल डिवन लड़ाई इसकी जरूर चर्चा होगी पूरे देश में गली महलों में जगह जगह पर आज लोग एक दूसरे की सहायता के लिए आगे आये हैं गरीबों के लिए खाने से लेकर राशन की ववस्ता हो लोगडाउन का पालन हो अस्पतालों की ववस्ता हो मेडिकल एक्विपमेंट का देश में ही निर्मान हो आज पूरा देश एक लक्ष एक दिशा साथ साथ चल रहा है ताली थाली दिया मोमबति इन सारी चीजों ने जो भावनाओं को जन्म दिया जिस जजबे से देश वासियों ने कुछन कुछ करने की ठान ली हर किसी को इन बातों ने प्रेरीत किया है शहर हो या गाउं ऐसा लग रहा है जैसे देश में एक बहुत बड़ा महायग्य चल रहा है जिसमें हर कोई अपना योगदान देने के लिए आतूर है हमारे किसान भाई भेनों को ही देखिए एक तरफ वो इस महामारी के बीच अपने खेतों में दिन रात महनत कर रहे हैं और इस बात की भी चिंता कर रहे हैं कि देश में कोई भी भूखा नसोए हर कोई अपने सामर्थ के हिसाब से इस लड़ाई को लड़ रहा है कोई किराया माप कर रहा है तो कोई अपनी पूरी पेंशन या पुरस्कार में मिली राश्य को पी एम कैस में जमा करा रहा है कोई खेत की सारी सबजियां दाम दे रहा है तो कोई हर रोज सैक्डों गरिबों को मुक्त भोजन करा रहा है कोई मास्क बना रहा है, कहीं हमारे मजदुर भाई बहन कॉरंटीन में रहते हुए, जिस स्कूल में रह रहे हैं, उसके रंगाई पुताई कर रहे हैं, साथियों, दूसरों की मदद के लिए आपके भीतर, रदय की किसी कौने में, जो ये उमरता घुमरता भाव है न, वही, वही कोरोना के खिलाप भारत की इस लड़ाई को ताकत दे रहा है, वही, इस लड़ाई को सच्चे माइने में पीपल ड्रिवन बना रहा है, और हमने देखा है, पिछले कुछ साल में, हमारे देश में, यह मिजद बना है, निरंतर मजबूत होता रहा है, चाहे करोडों लोगों का गैस सबसेड़ी छोड़ना हो, लाखों सीनियर सेटीजन का रेलवे सबसेड़ी छोड़ना हो, स्वच्च भारत अभ्यान का नेत्रूत्व लेना हो, टॉयलेट बनाने हो, अंगिनित बाते ऐसी है, इन सारी बातों से पता चलता है, हम सब को एक मन एक मजबूत धागे से पिरो दिया है, एक होकर देश के लिए कुछ कनने की प्रिणा दी है, मेरे पैरे देश वासियों मैं पुरी नमरता पूरवक, भावती आधर के साथ, आज 130 करोड देश वासियों की इस भावना को सर जुका करके नमन करता हूं, आप अपनी भावना क अनुरूप, देश के लिए अपनी रूची के हिसाब से, अपने समय के अनुसार कुछ कर सके, इसके लिए सरकार ने एक डिजिटल प्लेटफॉर्म भी तैयार किया है, ये प्लेटफॉर्म है, covidwarriors.gov.in, मैं दुबारा बोलता हूं, covidwarriors.gov.in, सरकार ने इस प्लेटफॉर्म के माध्यम से, तमाम सामाजिक संस्थाओं के volunteers, civil society के प्रतिनिधी और स्थानिय प्रसाशन को एक दूसरे से जोड दिया है, बहुती कम समय में, इस portal से सवा करोग लोग जुड चुके हैं, इनमें डॉक्टर, नर्सिस से लेकर, हमारी आशा, A.N.M. बहने, हमारे N.C.C., N.S.S. के साथी, अलग-अलग field के तमाम professionals, उन्होंने इस प्लेटफॉर्म को अपना प्लेटफॉर्म बना लिया है, ये लोग स्थानिय स्थर पर, क्राइसिस मनेज्मेंट प्लान बनाने वालों में, और उसकी पूर्ति में भी, भहुत मदद कर रहे हैं, आप भी, covidwarriors.gov.in से जूड कर, देश की सेवा कर सकते हैं, covid warrior बन सकते हैं, साथियों, हर मुश्किल हाला, हर लडाई, कुछ ने कुछ सबक देती हैं, कुछ ने कुछ सिखा करके जाती हैं, सीख देती हैं, कुछ संभावनाओं के मार्ग बनाती हैं, और कुछ नई मंजिलों की दिशा भी देती हैं, इस परिस्तिति में, आप सब देश्वासियों ने, जो संकल्प शक्ति दिखाई हैं, उससे भारत में एक नए बडलाव की शुरुवात भी हुई हैं, हमारे बिजनेस, हमारे दब्तर, हमारे सिक्षन सौस्तान, हमारा मेडिकल सेक्टर, हर कोई, तेही से नए तकनीकी बडलावों की तरब भी बढ़ रह हैं, टेक्नोलोजी के फ्रंट पर तो वाकई ऐसा लग रहा है, कि देश का हर इनोवेटर, नई परिस्तित्यों के मताबिक, कुछ ने कुछ नया निर्मान कर रहा है, साथियों, देश जब एक टीम बन करके काम करता है, तब क्या कुछ होता है, ये हम अनुभव कर रहे हैं, आज केंद्र सरकार हो, राज्य सरकार हो, इनका हर एक विभाग और समस्तान, राहत के लिए मिल जूल करके, पूरी स्पीड से काम कर रहे हैं, हमारे एवियेशन सेक्टर में काम कर रहे हैं लोग हो, रेलिवे कर्मचारी हो, ये दिन रात महनत कर रहे हैं, ताकि देश वाश को कम से कम समस्या हो आप पैसे साहित बहुत लोगों को मालूम होगा कि देश के हर हिस्से में दवाईयों को पहुंचाने के लिए लाइफ लाइन उडान नाम से एक विशेश अभियान चल रहा है हमारे इन साथियों ने इतने कम समय में देश के भीतर ही तीन लाग किलोमेटर के हवाई उडान भरी है और पान सो टन से अधीक मेडिकल सामगरी देश के कौने कौने में आप तक पहुंचाया है इसी तरह रेलवे के साथ ही लॉकडाउन में भी लगातार मैनत कर रहे हैं ताकि देश के आम लोगों को जरूरी वस्तुओं की कमी न हो इस काम के लिए भारत के रेलवे करिब करिब 60 से अधिक रेलमार्क पर 100 से भी जादा पार्सल ट्रेन चला रही है इसी तरह दवाओं की आपूर्ति में हमारे डाक विभाग के लोग बहुत एहम भूमी का दिभार है हमारी सभी साथी सच्चे अर्थ में कोरोना के वारियर ही है साथियों प्रधान मंत्री गरीब कल्यान पैकेज के तहट गरीबों के अकाउंट में पैसे सीधे ट्रांसफर किये जा रहे हैं बृद्धवस्ता पेंशन जारी की गई है गरीबों को तीन महने के मुप्त गैस सिलिंडर रासन जैसी सुविधाय भी दी जा रही है इन सब कामों में सरकार के अलग-अलग विभागों के लोग बैंक्टिंग सेक्टर के लोग एक टीम की तरह दिन रात काम कर रहे हैं और मैं हमारे देश की राज्य सरकारों की भी इस बात के लिए प्रसंसा करूँगा कि वो इस महामारी से निपटने में बहुत सक्रिय भूमी का निभा रही है स्थानी ये प्रशासन राज्य सरकारे जो जिम्मेदारी निभा रही है उसकी कोरोना की खिलाब लड़ाई में बहुत बड़ी भूमी का है उनका ये परिश्रम बहुत प्रसंसनी है मेरे पैरे देश स्वासियों, देश भर से स्वास्त सेवों से जुड़े लोगों ने अभी हाली में जो अध्यादेश लाया गया है, उस पर अपना संतोष व्यत्त किया है इस अध्यादेश में कोरोना वारियस के साथ हिंसा, उत्पिडन और उन्हें किसी रूप में चोड़ पहुँचाने वालों के खिलाब बेहत सक्त सजा का प्रावधान किया गया है हमारे डॉक्टर, नर्सेश, परामेरिकल स्टाप, कॉम्यूनिटी हिल्थ वर्कर्स और ऐसे सभी लोग जो देश को कॉरोना मुक्त बनाने में दिन राज जूटे हुए हैं, उनकी रक्षा करने के लिए एक अदम बहुत जरूरी था मेरे प्यारे देशवासियों, हम सब अनुभव कर रहे हैं कि महामारी के खिलाब इस लड़ाए के दोरान हमें अपने जीवन को, समाज को, हमारे आसपास हो रही घटनाओं को, एक फ्रेश्ट नजरिये से देशने का आउसर भी मिला है समाज के नजरिये में भी व्यापक बड़लाव आया है आज अपने जीवन से जुड़े हर व्यक्ति की एहमियत का हमें आभास हो रहा है हमारे घवर में काम करने वाले लोग हो, हमारी जरूरतों को पुरा करने के लिए काम करने वाले हमारे सामान्य कामगार हो, पडोस की दुकानों में काम करने वाले लोग हो इन सब की कितनी बड़ी भूमी का है, हमें ये अनुभव हो रहा है इसी तरह जरूरी सेवाओं की डिलिवरी करने वाले लोग, मंडियों में काम करने वाले हमारे मद्दूर भाई बहन, हमारे आस पडोस के आटो चालक, रिक्षा चालक, आज हम अनुभव कर रहे हैं कि इन सब के बिना हमारा जीवन कितरा मुश्किल हो सकता है आज कल तोशल मीडिया में हम सब लोग लगातार देख रहे हैं कि लौकडाउन के दोरान लोग अपने इन साथियों को न सिर्फ याद कर रहे हैं, उनकी जरूरतों का ध्यान रख रहे हैं, बलकि उनकी बारे में बहुत सम्मान से लिख भी रहे हैं आज देश के हर कोने से ऐसी तस्वीर हैं आ रही हैं कि लोग सफाई कर्मियों पर पुष्परवर्शा कर रहे हैं, पहले उनके काम को संभवत हैं आप भी कभी नोटिस नहीं करते थे डॉक्टर हो, सफाई कर्मी हो, अन्य सिवा करने वाले लोग हो, इतना ही नहीं, हमारी पुलिस व्यवस्था को लेकर भी आम लोगों के सोच में काफी बड़लाव हुआ है पहले पुलिस के विशे में सोते ही नकारात्मक्ता के सिवा है, हमें कुछ नजर नहीं आता था हमारे पुलिस कर्मी आज गरीबों, जरूरत मंदों को खाना पहुचा रहे हैं, दवा पहुचा रहे हैं जिस तरह से हर मदद के लिए पुलिस सामने आ रही है, इसे पुलिसिंग का मानविय और सम्वेदन सिल पक्ष हमारे सामने उफर करके आया है, हमारे मन को जगजोर दिया है, हमारे दिल को छू लिया है, एक ऐसा आउसर है जिसमें आम लोग पुलिस से भावात्मक तरीके से च आउसर के रूप में लिया है, और मुझे पूरा विश्वास है, इन घटनाओं से आने वाले समय में, सच्चे अर्थ में, बहुती सकारात्मक ब्रलाव आ सकता है, और हम सब ने इस सकारात्मकता को कभी भी नकारात्मकता के रंग से रंगना नहीं है, साथियों, हम अक्सर सुनते हैं प्रकृती, विक्रूती और संस्कृती, इन सब्दों को एक साथ देखें और इसके पीछे के भाव को देखें, तो आपको जीवन को समयने का भी एक नया द्वार खुलता हुआ दिखेगा, अगर मानो प्रकृती की चर्चा करें, तो ये मेर मैं इसका उप्योग करता हूँ, इसको और इस भावना को बहुत स्वाभाविक माना जाता है, किसी को इसमें कोई एतराज नहीं होता, इसे हम प्रकृती कह सकते हैं, लेकिन जो मेरा नहीं है, जिस पर मेरा हक नहीं है, उसे मैं दूसरे से छीन लेता हूँ, उसे छीन कर उप्योग में लाता हूँ, तो हम इसे विक्रूती कह सकते हैं, इन दोनों से परे प्रकृती और विक्रूती से ऊपर जब कोई समस्कारित मन सोचता है या वहवार करता है, तो हमें संस्कृती नजराती है, जब कोई अपने हक की चीज, अपनी महनत से कमाई चीज, अपने लिए जरूरी चीज, कम हो या अधिक, इसकी परवा के बिना किसी व्यक्ति की जरुवत को देखते हुए, खुद की चिंता छोड़कर, अपने हक के हिस्से को बाट करके, किसी दूसरे की जरुवत पुरी करता है, वही तो संस्कृति है, साथियों, जब कसोटी का काल होता है, तब इन गुणों का परिक्षण होता है, आपने पिछले दिनों देखा होगा, कि भारत ने अपने संस्कारों के अनुरूप, हमारी सोच के अनुरूप, हमारी संस्कृति का निर्भन करते हुए, कुछ फैस संकट की इस घड़ी में दुनिया के लिए भी सम्रुद्ध देशों के लिए भी दवाईयों का संकट बहुत जादा रहा है। से परे होकर फैसला लिया। भारत ने अपने संस्कृति के अनुरूप फैसला लिया। हमने भारत की आवस्षक्ताओं के लिए जो करना था उसका प्रयास तो बढ़ाया ही। लेकिन दुनिया भर से आ रही मानवता की रक्षा की पुकारबर भी पूरा पूरा ध्यान दिया। हमने विश्व के हर जरूरत मन तक दवाईयों को पहुँचाने का बिड़ा उठाया और मानवता के इस काम को करके दिखाया। आज जब मेरी अनेक देशों के राष्टा ध्यक्षों से फोन प्रबात होती हैं तो भारत की जंता का अभार जरूर व्यक्त करते हैं। जब वो भारत के आईरुवेद और योग के महत को भी लोग बड़े विशिष्ट भाव से देख रहे हैं। सोशल मीडिया पर देखिए हर तरफ इम्मिनिटी बढ़ाने के लिए किस तरह से भारत के आईरुवेद और योग की चर्चा हो रही है। कोरोना की दृष्ट्री से आईश और जो अन्य दिशांदर देश्ट आयुश मंत्राले ने जारी किये हैं वो आप अपनी दिन चरिया में शामिल करेंगे तो आपको भहुत लाभ होगा। साथियों वैसे ये दुरभा के रहा है कि कई बार हम अपनी ही शक्तियां और सम्रुद्ध परंपरों को पहचानने से इनकार कर देते हैं लेकिन जब विश्व का कोई दूसरा देश्ट एविडेंस बेज रिसर्च के आधार पर वही बात करता है हमारी फोर्मिला हमें सिखाता है हम उसे हाथ हो हाथ ले लेते हैं सम्रुद्ध है इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण सैक्डों वर्सों की हम अब अपने ही शक्ति पर विश्वात नहीं होता है हमारा आपने विश्वास कम नजर आता है इसलिए हम अपने देश के अच्छी बातों को हमारे पारंपारिक सिधान्तों को एविडेंस बेज रिसर्च के आधार पर आगे बढ़ाने के बजाए उसे छोड़ देते हैं उस वैसे ही हजारों वर्षों पुराने हमारे आईरुवेत के सिधान्तों को भी विश्व अभश्य स्विकार करेगा हां इसके लिए युवा पिरी को संकल्प लेना होगा और दुनिया जिस भाषा में समझती है उस वैज्यानिक भाषा में हमें समझाना होगा कुछ करके हमारे काम करने के तरीके हमारी जीवन शैली और हमारी आदतों में भी स्वाभावी ग्रुप से अपनी जगा बना रहे हैं आपने सबने भी महसूस किया होगा इस संकट ने कैसे अलग-अलग विश्वों पर हमारी समझ और हमारी छेतना को जागरुत किया है जो असर हमें अ आस पास देखने को मिल रहे हैं। इनमें सबसे पहला है मास्क पहनना और अपने चेहरे को डग कर रखना। कोरोना की विज़र से बदलती हुए हालाफ में मास्क भी हमारे जीवन का हिस्सा बन रहा है। वैसे हमें इसकी भी आदत कभी नहीं रही कि हमारे आस पास के भहुत सारे लोग मास्क में दिखे। लेकिन अब हो यही रहा है। हाँ, इसका यह मतलब नहीं है कि जो मास्क लगाते हैं वे सभी बिमार है। और जब मैं मास्क की बात करता हूँ तो मुझे एक पुरानी बात याद आती है। आप सबको भी आत होगा। एक जमाना था कि हमारे देश के कई ऐसे इलाके ऐसे होते थे कि वहाँ अगर कोई नागरीक फल खरिकता हुआ दिखता था तो आस पड़ोस के लोग उसको जरूर पुछते थे क्या घर में कोई बिमार है यानि फल मतलब बिमारी में ही खाया जाता है। ऐसे एक धारणा बनी हुई थी हाला कि समय बडला और ये धारणा भी बडली वैसे ही मास्क को लेकर भी धारणा अब बदलने वाली ही है। आप देखिएगा मास्क अब सब समाज का प्रतिक बन जाएगा। अगर बिमारी से खुद को बचना है और दूसरों को भी बचाना है तो आपको मास्क लगाना पड़ेगा। और मेरा तो सिंपल सुजाव रहता है गमछा। मूँ ढखना है। साथियों हमारे समाज में एक और बड़ी जागरुता ये आई हैं कि अब सभी लोग ये समझ रहे हैं कि सारवजनिक स्थानों पर थूकने के क्या नुक्सान हो सकते हैं। यहां वहां कहीं पर भी थूक देना गलत आदतों का हिस्सा बना हुआ था। ये स्वच्चता और स्वास्त को गंभी चुनावती भी देता था। वैसे एक तरसे देखें तो हम हमेशा से ही इस समस्या को जानते रहें। लिकिन ये समस्या समाज से समात होने का नामी नहीं ले रही थी। अब वो समय आ गया है कि इस बुरी आदत को हमेशा हमेशा के लिए खत्म कर दिया जाए। कहते भी हैं कि बेटर लेट दन नेवर तो देर भले हो गई हो लेकिन अब ये थूकने की आदत छोड़ देनी चाहिए। ये बाते जहां बेजिक हैजिन का स्तर बढ़ाएंगी वहीं कोरोना संक्रमन को फैलने से रोकने में भी मदद करेगी। मेरे प्यारे देशवासियों ये सुखत सहियोगी है कि आज जब आप से मैं मन की बात कर रहा हूँ तो अक्षय तुरुतिया का पवित्र पर्व भी है। साथियों शय का अर्थ होता है विनाश लेकिन जो कभी नस्ट नहीं हो जो कभी समाप्त नहीं हो वो अक्षय है। ये कठिन समय में ये एक ऐसा दिन है जो हमें याद दिलाता है कि हमारी आत्मा, हमारी भावना अक्षय है। यह दिन हमें याद दिलाता है कि चाहे कितनी भी कठीनाईयां रास्ता रोके, चाहे कितनी भी आपनाईयां, चाहे कितनी भी ब्यमारियों का सामना करना पड़े, इन से लरने और जूजने की मानविय भावनाएं अक्षय है। माना जाता है कि यही वो दिन है जिस दिन भगवान स्रिकर्ष्ण और भगवान सुर्यदेव के आशिरवात से पांडवों को अक्षय पात्र मिला था। अक्षय पात्र यानि एक ऐसा बर्तन जिसमें भोजन कभी समाप्त नहीं होता है। हमारे अन्नदाता किसान हर परिस्थिति में देश के लिए हम सब के लिए इसी भावना से परिश्थ्रम करते हैं। इवी के परिश्थ्रम से आज हम सब के लिए गरीबों के लिए देश के पास अक्षय अन्नभंडार है। इस अक्षय तुरुतिया पर हमें अपने परियावरण, जंगल, नजियां और पूरे एकोसिस्टिम के सवरक्षन के बारे में भी सोचना चाहिए, जो हमारे जीवन में महत्पपन भूमी का निबाते हैं। अगर हम अक्षय रहना चाहते हैं, तो हमें पहले यह सुनिशित करना होगा कि हमारी धर्ती अक्षय रहे। क्या आप जानते हैं कि अक्षय तुरुतिया का यह पर्व, दान की शक्ती यह पावर अब गिविंग का भी एक अवसर होता है। हम रुदय की भावना से जो कुछ भी देते हैं, वास्तों में महत उसी का होता है। यह बात महत पूर नहीं है कि हम क्या देते हैं और कितना देते हैं। संकट के इस दौर में हमारा छोटा सा प्रयाज, हमारे आस पास के बहुत से लोगों के लिए बहुत बड़ा संबल बन सकता है। साथियों, जैन परंपरा में भी यह बहुत पवित्र दिन है। क्योंकि पहले तिर्थंकर भगवान, रुशब बेव के जीवन का यह एक महत्वपून दिन रहा है। ऐसे में जैन समाज इसे एक परव के रुप में मनाता है। और इसलिए एस समझना आसान है कि क्यों इस दिन को लोग किसी भी सुबकारिय को प्रारम करना पसंद करते हैं। चुकि आज कुछ नया शुरू करने का दीन है, तो ऐसे में क्या हम सब मिलकर अपने प्रयासों से अपनी धर्दी को अक्षय और अविनाश्री बनाने का संकल्प ले सकते हैं। साथियों, आज भगवान बस्वेश्वर्ट जी की भी जैनती है। पनाया गया था, तो किसी ने सोचा भी नहीं था कि इस बार रमजान में इतनी बड़ी मुसिवतों का भी सामना करना पड़ेगा। लेकिन अब जब पुरे विश्व में ये मुसिवत आही गई है, तो हमारे सामने अवसर है इस रमजान को सैयम, सदभावना, सब्वेदन सिल्ता और सेवा भाव का प्रतिक बनाए। इस बार हम पहले से ज़्यादा इबादत करें ताकि इद आने से पहले दुनिया कोरोना से मुक्त हो जाए और हम पहले की तरह उमंग और उत्सा के साथ इद मनाए। मुझे विश्वास है कि रमजान के इन दिनों में स्थानी य प्रसासन के इन दिशान निर्देशों का पालन करते हुए कोरोना के खिलाब चल रही इस लड़ाई को हम और मजबुत करेंगे। सडकों पर, बाजारों में, महलों में, फिजिकल डिस्टेंसिंग के नियमों का पालन अभी बहुत आवशक है। मैं आज उन सभी कम्यूनिटी लीडर्स के प्रती भी आभार प्रकड़ करता हूँ, जो दो गज दुरी और घर से बाहर नहीं निकलने को लेकर लोगों को जागरुक कर रहे हैं। बाकई, कोरोना निजबार, भारत समेत, दुनिया भर में त्योहारों को मनाने का स्वरूपी बदल दिया है। और समाज के प्रती शुभचिंतन के साथ त्योहारों को मनाया। आम तोर पर बें त्योहारों को अपने दोस्तों और परिवारों के साथ, पुरे उत्साह और उमंग के साथ मनाते थे। घर के बाहर निकलकर अपनी खुशी साजा करते थे। लेकिन इस बार हर किसी ने सेयम बरता, लोकडाउन के नियमों का पालन किया, हमने देखा है, कि इस बार हमारे इसाई दोस्तों ने इश्टर भी गर पर ही मनाया है, अपने समाज, अपने देश के प्रतिय जिम्मेदारी निभाना, आज की बहुत बड़ी जरूरत है, तभी हम कोरोना के फैलाव को रोक पाने में सफल होंगे कोरोना जैसे वैश्विक महामारी को परास्त कर पाएंगे मेरे पहरे देश्वासियों इस वैश्विक महामारी के संकट के बीच आपके परिवार के सदस्य के नाते और आप सब भी मेरे ही परिवार जन है तब कुछ संकेत करना, कुछ सुझाव देना, यह मेरा दाईत्व भी बनता है, मेरे देश वाजियों से मैं आपसे आगरह करूँगा, हम कते ही अति आत्म विश्वास में नफस जाए, हम ऐसा विचार न पालने कि हमारे शहर में, हमारे गाउं में, हमारी गली में, हमारे दब अभी तक कोरोना पहुंचा नहीं है इसलिए अब पहुंचने वाला नहीं है देखिए ऐसी गलती कभी मत पालना दुनिया का अनुभव हमें बहुत कुछ कह रहा है और हमारी हाथों बार-बार कहा जाता है सावधानी हटी तो दुरगट ना घटी याद रखिए हमारे पुर् जो ने कहा है अगनी ही शेशम, रुण शेशम, व्यादी शेशम, तथैवचर, पुना पुना प्रवर्वेत, तस्मात, शेशम न कारियेत, अर्थात हलके में लेकर छोड़ दी गई आग, कर्ज और बिमारी, मोका पाते ही दोबारा बढ़कर खतरनाग हो जाती है इसलिए इनका पूरी तरह उपचार बहुत आवशक होता है, इसलिए अति उत्सा में स्थानिय स्तर पर कहीं पर भी कोई लापरवाही नहीं होनी चाहिए, इसका हमेशा हमेशा हमने ध्यान रखना ही होगा और मैं फिर एक बार कहूँगा, दोगजदुरी बनाए रखिए, खुद को स्वस्त रखिए, दोगजदुरी बहुत है जरूरी आप सब के उत्तम स्वास्त की कामना करते हुए, मैं मेरी बात को समाप्त करता हूँ, अगली मन की बात के समय जब मिलें, तब इस वैश्विक महामारी से कुछ मुक्ती की खबरें, दुनिया भर से आएं, मानवजात इन मुसीबतों से बहार आएं, इसी प्रार्षना के आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद